Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, हो चुकी है सुबह की शुरुआत। आज है बारह सितंबर, दिन है बृहस्पतिवार का और सुबह सुबह हो रही है बारिश। जैसे कि कल के ब्लॉग में भी आप सभी को बताया था कि इन दिनों में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, दिन रात बारिश हो रही है। कल रात को भी बारिश हुई है और सुबह भी बारिश हो रही है, पूरा दिन बारिश हुई थी। तो थोड़ी देर के लिए बूंदें खुल गई थी, उसी बीच आरोही स्कूल चली गई थी। अभी आरोही नहीं गई है स्कूल, अभी तैयार हो रही थी और वैसे तो पूरा दिन बारिश हुई थी। और यहाँ पर एक बार तो हम चाय बना चुके हैं, ये दूसरी बार चाय बना रहे हैं क्योंकि अभी आरोही के पापा ने चाय नहीं पी थी और दूध भी इन दिनों में थोड़ा सा लेट हमें मिलता है, तो इसी वजह से लेट हमारी चाय भी बनती है। वैसे भी पहले खाना मैंने चढ़ा दिया था, उसके बाद में ही चाय बनाई थी। और यहाँ पर आरोही चाय नाश्ता करके जा रही है स्कूल बच्चों के साथ में। तो वैसे तो बच्चों की इन दिनों में छुट्टी चल रही है, लेकिन आज आरोही गई थी स्कूल और फिर तुरंत से स्कूल से वापस भी आ गई थी। तो थोड़ी देर के लिए बस बूंदें खुली थी। और इस वक्त जो है ना कि हमारे गांव में जो ताल तलैया हैं वो पूरी तरह से भर चुके हैं, तो इसी वजह से डर रहता है बच्चों को भेजने में। तो दो तीन दिन की अब छुट्टी बोल दी गई है बच्चों की, क्योंकि पूरी तरह से बारिश इतनी तेज़ हुई है तो ताल तलैया भर चुके हैं पूरे ऊपर तक। और यहाँ पर मैंने कद्दू की सब्ज़ी पहले ही रख दी थी उबलने के लिए। तो कद्दू हमारा उबल चुका है, उस उसमें मैंने खटाई और नमक मिर्च डाल दी है। अब थोड़ी देर के लिए और छोड़ देते हैं पकने के लिए, क्योंकि जब नमक मिर्च डालो तो थोड़ा सा पानी निकलता है, तो अच्छे से सारा पानी जल जाए उसके बाद में हम छौंका लगाएंगे। तो आज कद्दू की सब्ज़ी बनाएंगे और रोटियां सेकेंगे। और यहाँ पर आ चुके थे और लाइट भी हमारे यहाँ नहीं आ रही है, दो दिन हो गए हैं जब से बारिश होना शुरू हुई है तब से लाइट भी नहीं आ रही है। तो लाइट भी आज बिल्कुल भी नहीं आई है, तो अंधेरे में ही सारे काम करने पड़ रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने कहा ये बिस्तर वगैरह जो भी चीज़ें फैली पड़ी हैं और तकिया भी इधर उधर फैली पड़ी हैं, तो सभी चीज़ों को अच्छे से संभाल देते हैं। और अभी आरोही के पापा नहीं गए हैं क्योंकि अभी बूंदें ही नहीं बंद थीं, जब बूंदें बंद हो जाएंगी तब आरोही के पापा गए थे। और यहाँ पर मैंने कहा जो काम है वो कर लेते हैं, यहाँ पर झाड़ू लगा देते हैं, पोछा ओछा नहीं लगाएंगे, पोछा तो शायद कल या परसों मैंने लगाया था। और जब से वहाँ से आए हैं मायके से तब से लगातार बारिश हो रही है। एक एक घंटे के लिए भी बारिश खुल नहीं रही है, बराबर से बारिश हो रही है और कपड़े वगैरह भी हमारे नहीं सूख पाए हैं। कल के भी बहुत सारे कपड़े फैले पड़े हैं अंदर और आज के भी कपड़े हो गए थे बहुत सारे। तो आज मैंने सुबह नहाया भी नहीं है, ऐसे ही काम करना शुरू कर दिया है क्योंकि बारिश भी हो रही है। पानी लाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बाहर से, जब बूंदें थोड़ी देर के लिए बंद हो जाएंगी तब हम नहाएंगे। और यहाँ पर हमारा कद्दू उबल चुका है और पूरी तरह से बन गया है। तो कद्दू को अभी मैंने फोड़ा नहीं है तो अच्छे से फोड़ लेते हैं यहाँ पर गिलास से, क्योंकि खड़ा एकदम से कद्दू था और कढ़ाई में फोड़ लो तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है करछुली चलाने में। तो मैंने कहा नीचे इसको रख कर अच्छे से फोड़ लेते हैं दबाकर, और मेथी से छौंका लगाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने मेथी डाल दी है और छौंका कद्दू में लगा देते हैं। उसके बाद में रोटियाँ सेंक लेंगे। और रोटियाँ नहीं बनाई थी, पराठे बनाए थे, क्योंकि सबका मन था कि पराठे बनाओ, तो मैंने कहा चलो पराठे बन जाएंगे। तो हमने और हमन हमारे ननद जी ने फिर पराठे बनाए थे। तो यहाँ पर कद्दू में छौंका तो मैंने लगा दिया है। और खद जो कद्दू की सब्ज़ी होती है हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है, और इन दिनों में एकदम से हरा हरा कद्दू आता है तो बहुत ही अच्छा बनता है। वैसे कुछ लोगों को कद्दू की सब्ज़ी नहीं पसंद आती है, लेकिन हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है कद्दू की सब्ज़ी। तो अक्सर कर जब भी हमारा मन होता है कद्दू खाने का तो इनसे हम ज़रूर बोलते हैं कि कद्दू की सब्ज़ी ज़रूर लेकर आना। तो कल भी ये कद्दू की सब्ज़ी लेकर आए थे और कद्दू हमारा बन चुका है। उसके बाद में यहाँ पर हम लोग पराठे सेंकने लगे हैं। और आज भी हवा बहुत तेज़ चल रही है, हवा तो बहुत तेज़ चलती है। हवा चलने की वजह से हमारी फसलें भी ख़राब हो रही हैं, जैसे कि धान की फसल हुई, गन्ना की फसल हुई। हमारे यहाँ तो गन्ना इतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन हमारे यहाँ मायके में गन्ना होता है। तो हमारे भाई ने बताया था कि इन दिनों में गन्ना पूरी तरह से ख़राब हो गया, गिर गया है। तो उसको जो है ना कि बहुत सारा फिर काम हो जाता है जब गन्ना गिर जाता है। और हमारे यहाँ धान है तो धान गिर चुके हैं, जिसके भी लंबे लंबे धान हैं, अच्छे धान हैं, उनके गिर गए हैं। और हमारे भी थोड़े से धान इस वर्ष गड़ाए गए हैं। वैसे तो बारिश नहीं होती थी तो नहीं गड़ाए जाते थे, लेकिन इस बार बारिश अच्छी खासी हो रही है तो धान की फसल तो अच्छी हो गई थी, लेकिन अब जो है ना कि धान गिर गए हैं। तो अब पता नहीं कैसी फसल होगी, अच्छी हो पाएगी या फिर नहीं। और यहाँ पर मैंने आरोही के पापा के लिए खाना लगा दिया है, तो वो खाना खा रहे हैं। और थोड़े से पराठे हमारे सिक चुके हैं। आरोही थोड़ी देर स्कूल में रुकी थी और कोई टीचर भी नहीं आया था, तो ऐसे ही जैसे न कि भिज खबर भिजवा दी थी कि आज स्कूल नहीं खुलेगा और दो तीन दिन की छुट्टी बोल दी गई है। तो फिर आरोही आ गई थी जल्दी से ही।
और यहाँ पर पराठे सेंक लें। पराठे सेंकने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है। रोटियाँ थोड़ी से जल्दी से हो जाती हैं, जल्दी जल्दी सेंक लो, लेकिन पराठे में काफ़ी टाइम लग जाता है। और कभी-कभी जो है ना कि रोटियाँ भी बना लेते हैं। और मैंने जो पराठे बनाए थे अपने लिए वो बिल्कुल कम तेल वाले, क्योंकि जब भी हम तेल वाली कुछ चीज़ें खा लेते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है। अब की बार मैंने मायके में उस दिन पूड़ियाँ खाई थी और सुबह के टाइम जब आए थे तब भी मैंने कचौड़ियाँ खा ली थी, तो बहुत ज़्यादा हमारे गैस इन दिनों में बन रही थी। तो अब मैंने बिल्कुल भी तली वाली चीज़ें खाना बंद कर दिया है कि तली वाली चीज़ें अब नहीं खाएंगे ज़्यादा तेल वाली। और खाना हमारा बन चुका है। उसके बाद में यहाँ पर लगा देते हैं झाड़ू, थोड़ी सी जो साफ़ सफाई है। खाना बनाने के बाद में जो साफ़ सफाई रहती है वो ध्यान करके करनी पड़ती है, नहीं तो फिर ऐसे अगर छोड़ दो फिर अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ की भी साफ़ सफाई कर देते हैं। यहाँ पर थोड़ा बहुत कूड़ा निकला है और लकड़ी कंडा भी रखा है और chulhe ki Putai भी कर देंगे, क्योंकि chulhe ki Putai ना करो फिर अच्छा नहीं लगता है। वैसे तो बारिश हो रही है, हल्की सी बूंदें अभी भी पड़ रही हैं, लेकिन फिर भी मैंने पुताई कर दी थी। और यहाँ पर पहले तो मैंने कहा पानी भर कर रख लेते हैं नहाने के लिए। बर्तन तो धुल दिए हैं लेकिन अभी नहाना बाकी है, तो थोड़ी सी बूंदें हल्की हैं पड़ रही हैं, बूंदें बिल्कुल नहीं बंद हैं, लेकिन उसी बीच मैंने दो तीन बाल्टी पानी भर कर रख लिया था। और सुबह के टाइम अगर नहा लो तो आरोही के पापा भर देते हैं, कभी-कभी कह दो तो, नहीं तो फिर भरना पड़ता है पानी। और जब बारिश हो रही है तो टंकी का पानी भी नहीं आ रहा है, तो ये सारी दिक्कतें थोड़ी बहुत हो जाती हैं। तो यहाँ पर पानी भर लेते हैं और बहुत ही आराम आराम ये सारे काम हम करते हैं, क्योंकि कोई जल्दबाजी नहीं करते हैं।
और आज के ब्लॉग में आप सभी के साथ में शेयर करेंगे जो उस दिन हमारी देवरानी जी ने ब्लॉग डाला था, वो ब्लॉग मैंने नहीं देख पाया था, तुरंत से उन्होंने ब्लॉग डालकर डिलीट भी कर दिया था। तो जिन दीदियों ने हमारी वो ब्लॉग देखा है उन दीदियों ने कमेंट किए हैं कि क्या सच्चाई है क्या नहीं सच्चाई है, क्योंकि उस वाले ब्लॉग में उन्होंने हमारे बारे में बहुत सारी बातें बोली होंगी, तो उसी के बारे में आप सभी के साथ में शेयर करेंगे। तो वैसे तो आप सभी बहुत बार कमेंट करते हो कि आपके यहाँ लड़ाई क्यों नहीं होती है, जैसे कि देवरानी जिठानी में, सास बहू में या ननद भौजाई में, तो हमारे यहाँ लड़ाई नहीं होती है, बिल्कुल भी लड़ाई नहीं होती, क्योंकि हम, हम लोग जो देवरानी जिठानी हैं अपने अपने खर्चे खुद उठाते हैं, वो अपने खर्चे उठाती हैं, हम अपने खर्चे उठाते हैं। तो खर्चे वाली बात तो कहीं से आती ही नहीं है कि हमारे पति सारा खर्चा देते हैं। जैसे कि उन्होंने बोला होगा कि सारा खर्चा हमारे पति देते हैं, जो भी घर में खर्चे होते हैं। और रही घर की बात, अगर वो अपने पिता को देते भी होंगे पैसे, जैसे कि पापा को, ससुर ससुर जी को अगर पैसे वो देते भी हैं तो उनके वो बेटे हैं, अगर बाप को थोड़े बहुत पैसे पहुंचा भी देते हैं तो उसमें कोई बताने या जताने वाली बात नहीं है।
क्योंकि हम भी घर पर रहते हैं तो बहुत सारे खर्चे ऐसे होते हैं कि हमें उठाने पड़ते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम आप सभी के साथ में शेयर नहीं करते हैं और ना ही कभी करेंगे, क्योंकि वो हमारे घर की बातें हो जाती हैं। ये सारी बातें शेयर करने से घर में लड़ाइयाँ होती हैं। और वैसे तो वो ब्लॉग किसी ने भी हमारे घर में नहीं देखा है। और जहाँ तक है कुछ बातें उन्होंने अपने हिसाब से सही कही होंगी, कुछ नहीं भी कही होंगी। अगर कुछ बातें उन्होंने झूठ बोली होंगी या फिर सच बोली होंगी, मैंने तो कुछ भी वो ब्लॉग देखा ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं देखा है।
तो दोस्तों आज सुबह से बारिश हो रही है, अब दोपहरी के दो बज गए हैं, अभी भी बारिश हो रही है। थोड़ी सी बूंदें हल्की हुई थी, उसी बीच आरोही के पापा दुकान पर चले गए थे। और कल के कपड़े हमारे बहुत सारे गीले पड़े हैं, क्योंकि कल मैंने बहुत सारे कपड़े धुले थे। थोड़े कपड़े यहाँ पर मैंने फैला दिए हैं और थोड़े बहुत कपड़े अंदर पड़े हैं, जो कि छोटे-छोटे कपड़े यहाँ से बंदर उठा लेते हैं कपड़े, तो इसी वजह से यहाँ पर सारे कपड़े नहीं फैलाए हैं। और आज के भी कपड़े धुले हुए अंदर बाथरूम में ही मैंने टांग दिए हैं, क्योंकि बारिश ही नहीं बंद हो रही है। बारिश हल्की हो जाए या फिर बंद हो जाए तो थोड़ी बहुत देर के लिए बाहर फैला दें। अभी इतनी तेज़ बारिश हो रही है, ज़्यादा तेज़ नहीं बारिश हो रही है, हल्की हल्की बूंदें पड़ रही हैं, हल्की हल्की बूंदें पड़ रही हैं। और तेज़ बारिश सुबह से ही भी नहीं हुई है, सुबह से बस हल्की हल्की बूंदें पड़ रही हैं, इतनी ही तेज़ बारिश हो रही है। लेकिन काम हमारे सारे बंद हैं इस बारिश की वजह से। और ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, गर्मी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन थोड़ी सी बारिश बंद हो जाए, क्योंकि कपड़े पड़े हैं कल के और आज के भी कपड़े हो गए हैं, बहुत सारे कपड़े हमारे पड़े हैं और ज़्यादा देर तक पड़े रहते हैं कपड़े, फिर महक आने लगती है। और जो अंदर कपड़े हैं वो तो थोड़े से फिर भी थोड़े बहुत सूखे हैं, लेकिन ये वाले कपड़े बिल्कुल गीले हैं। और अभी जो मैंने अभी धुले हैं कपड़े वो अंदर अभी बाथरूम में ही मैंने टांग कर रखे हैं। आरोही सो गई है। आरोही आज गई थी स्कूल सुबह के टाइम, फिर आरोही की छुट्टी हो गई थी बारिश की वजह से, क्योंकि बारिश आज हो रही थी, थोड़ी बहुत बूंदें बस खुली थी, उसी बीच थोड़े बहुत हमारे काम हो गए थे, जैसे कि बाहर से पानी भर लिया था। और आरोही स्कूल चली गई थी, आरोही के पापा चले गए हैं दुकान पर, तो इतने थोड़े बहुत देरी के लिए खुली थी बारिश। और मैंने चोटी वोटी भी बना ली है, क्योंकि आज गर्मी नहीं है तो मैंने आज जल्दी से चोटी बना ली है। आरोही अभी सो रही है तो मैंने कहा चलो सोने देते हैं। और यहाँ अंदर पानी आ रहा था तो मैंने कहा दरवाज़ा लगा देते हैं, पानी बहुत जल्दी से अंदर आ जाता है। और पुताई भी मैंने कर दी थी, मैंने कहा खुल जाएगी बारिश। यहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा था बिल्कुल भी, ए, हम लोग कढ़ाई वढ़ाई उतार कर रख देते हैं तो थोड़ी सी ज़मीन काली हो गई थी।
तो आज भी यहाँ तक पानी आ गया है, क्योंकि जब भी बारिश होती है वो भी हवा के साथ में जब बारिश होती है तो पानी अंदर तक पहुँच जाता है। तो आज भी यहाँ पर भी पानी भर चुका है और अंदर बरामदे में भी बहुत सारा पानी पहुँच गया था। और बारिश इतने टाइम बहुत तेज़ हो रही है।
इतनी तेज़ बारिश हो रही है कि इतनी ही तेज़ शाम के समय में बारिश हुई थी। दिन में तो बारिश तेज़ नहीं हुई थी, सुबह से धीरे धीरे बारिश हो रही है, लेकिन इतने टाइम अब तेज़ बारिश हो रही है।
तो कल रात से हमारे यहाँ लाइट नहीं आई है तो पूरे घर में अंधेरा था। अभी आरोही के पापा ने ये पत्ती जल ये और अंधेरा हो गया है, लगभग साढ़े सात बज चुके हैं। और इधर हमने खाना भी बना लिया है, रोटियां सेकी हैं और आलू टमाटर की सब्जी बनाई है। वहाँ पर अभी पीछे वाले घर में भौरिया भी बन रही हैं।
खाना हमारा बन चुका है। उसके बाद में मैंने सारे बर्तन खाली कर लिए हैं, क्योंकि बर्तन मांजने थे तो मैंने कहा बर्तन मांज लेते हैं। और पानी थोड़ा बहुत रखा था, आज आरोही के पापा ने भरकर पहले से ही रख दिया था, तो मैंने कहा चलो जो भी यहाँ पर खाली बर्तन हैं वो धुलकर रख देते हैं। और अभी पीछे वाले घर में बन रही हैं भौरिया, तो वहाँ पर बुआ और हमारी ननद जी भौरिया बना रही हैं। हम नहीं वहाँ पर गए थे क्योंकि रपटन्ना बहुत ज़्यादा है। अक्सर कर ऐसा होता है कि जब हम आने जाने में अगर जल्दबाजी करते हैं या फिर अंधेरे में जाते हैं तो पैर फिसलने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो आज हम बिल्कुल भी नहीं गए थे पीछे वाले घर में, बाद में गए थे जब बारिश खुल गई थी, थोड़ी देर के लिए गए थे, लेकिन बाद में गए थे, पहले नहीं गए थे। और यहाँ पर आरोही से हम जो भी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ रही हैं, साबुन निरमा, तो वही चीज़ें सभी आरोही से हम मंगवा रहे हैं। आरोही ने आज हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प कराई थी, क्योंकि जब अकेली आरोही घर पर होती है तो हमारे साथ में काम करवा लेती है, और जब हमारी ननद जी होती हैं तब ये बिल्कुल भी नहीं सुनती है। तब यही जान ये जानती है कि जब बुआ हैं तो बुआ करेंगी, तो इसी वजह से ये नहीं सुनती है। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई मांज दी है पहले, तो कढ़ाई को अच्छे से कपड़े से पोंछ कर रख दिया है। अगर कढ़ाई को इन दिनों में पोंछ कर ना रखो तो जकड़ जाती है मुर्चे से बहुत जल्द से, तो अच्छे से पोंछ कर रख दिया है साइड में। और यहाँ पर जो हल्के हल्के बर्तन हैं वो भी मैंने मांज लिए हैं, बस धुलने बाकी हैं, तो धुल लेते हैं सारे बर्तन। और इसी तसले में इन दिनों में हम बर्तन रखते हैं, क्योंकि आप सभी को कई बार बताया है कि हमारी रसोई की हालत इन दिनों में ठीक नहीं है। तो अब पता भी नहीं है कि जब तक जब तक बारिश नहीं खुलेगी तब तक तो पुताई उताई वगैरह भी नहीं हो पाएगी। वैसे तो पुताई कर देते जल्दी से, जब अच्छे से धूप निकलेगी तभी पुताई हो पाएगी।
और यहाँ पर फटाफट से बर्तन धुल लेते हैं। तो वैसे काम करने में तो अब दिक्कत होने लगी है, लेकिन फिर भी धीरे धीरे लगे रहते हैं, क्योंकि अगर काम करना छोड़ देंगे हम फिर आलस आ जाएगा और शरीर भी थोड़ा सा, शरीर भी मोटापा हो जाता है जब काम कम करो। और जब हाथ पैर चलाते रहो तो शरीर भी एकदम से फिट रहता है और हमारे लिए भी सही रहेगा कि बराबर से अगर काम करते रहेंगे तो। इसी वजह से हम ज़्यादा आराम नहीं करते हैं। ये है ना कि धीरे धीरे सभी काम करते हैं आराम आराम से। ये नहीं है कि काम छोड़ दें और आलस कर जाएं कि ये काम नहीं करेंगे, वो हमसे नहीं होगा, ये चीज़ें नहीं हैं। काम धीरे धीरे हम सारे करते रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने बर्तन भी धुल लिए हैं और अभी यहाँ की साफ़ सफाई करनी है, वो भी हम कर देंगे, झाड़ू से कर देंगे, क्योंकि इतने टाइम अब हाथ तो नहीं लगाएंगे। झाड़ू से मैंने पूरे अच्छे से साफ़ सफाई कर दी थी। और दीदी का चिमटा आज लेकर गए थे, क्योंकि हमारा चिमटा था पीछे वाले घर में जहाँ पर बहुरिया बन रही हैं, तो इसी वजह से चिमटा भी मैंने धुल दिया था। मैंने कहा दीदी का पकड़ा देते हैं चिमटा। दीदी को सुबह के टाइम जल्दी रहती है खाना बनाने की, क्योंकि भैया जाते हैं ड्यूटी पर, तो उसकी वजह से उनका खाना बहुत जल्दी से बन जाता है और हमारा जो खाना है थोड़ा सा फिर भी लेट बनता है। और यहाँ पर पापा, आरोही, हमारे ननद जी और बुआ सभी लोग बैठे हैं। आरोही तो आज यहाँ से बिल्कुल हटी ही नहीं थी, बाद में यहाँ से भौरिया खाकर ही गई थी। और पापा भी यहीं पर बैठे हैं क्योंकि बारिश हो रही है, हल्की सी बूंदें पड़ रही हैं, फिर जाओ भी कहाँ इतने टाइम, अब बारिश के दिन चल रहे हैं। और भौरिया भी बस सिकने ही वाली हैं, थोड़ी आधी भौरिया सिक चुकी है, मतलब आधी अभी सिकनी बाकी है। तो धीरे धीरे आंच में बुआ यहाँ पर बैठकर सेंक रही हैं। और भौरिया तो हमें भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, लेकिन आरोही के पापा को नहीं ज़्यादा पसंद आती है, उनके दांत से कटती नहीं है। तो और आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा।